नमस्कार व्यूअर्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका ias point के इस चैनल पे। और आज हम पढ़ रहे हैं नीति आयोग के कार्यों के बारे में, फंक्शन ऑफ नीति आयोग। इससे पहले हमने पढ़ा ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया, भारत का रूपांतरण के बारे में। तो कार्यों को जानने से पहले इसके बारे में थोड़ा जानकारी ले लेते हैं कि नीति आयोग की ज़रूरत आखिरकार क्यों पड़ती है। तो नीति आयोग की फुल फॉर्म भी वही होती है, national institution for transforming India. Bharat को बदलने के संदर्भ में इसका विकास होता है, इसका जन्म होता है नीति आयोग का। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना होती है आपकी 1 जनवरी 2015 को इसकी स्थापना हो चुकी थी, लेकिन ये कार्य में आया था 2017 को। ठीक है, मुख्य रूप से जो कार्य में आया था 2017 को आया था। तो इसके कार्य को देखते हैं हम। एक परिपक्व भारतीय राष्ट्रीयता के निर्माण की प्रक्रिया में देश ने बहुलवाद तथा विकेंद्रीकरण को व्यापक रूप से मान्य किया है और अपनाया है। इसके मद्देनज़र केंद्र सरकार के राज्य सरकारों एवं स्थानीय सरकारों, स्थानीय स्तरों की संस्थाओं के प्रति दृष्टिकोण में व्यापक परिवर्तन की दरकार है। राज्य सरकारों एवं स्थानीय निकायों को भी विकास प्रक्रिया में बराबर का भागीदार बनाना आवश्यक है और उसके लिए निम्नलिखित बदलाव होने चाहिए। तो यहाँ पे देखिए, पहले जो आपका योजना आयोग बना था, जो योजना आयोग था वो सिर्फ एक सेंट्रल के हाथ में होता था, जितनी प्लानिंग्स बनती थी वो सेंट्रल के हाथ में होती थी। सब सेंट्रल जो केंद्र था आपका वो नीतियाँ बनाता था, वही लागू करता था। तो यहाँ पे बात की गई है जो आपके स्थानीय स्तर हैं और राज्य जो सरकारें, इन्हें भी नीतियाँ बनाने का हकदार होना चाहिए, क्योंकि इनसे बेहतर इनकी क्षेत्र की स्थिति कोई नहीं जान सकता। पहले क्या होता था, सेंट्रल एक प्लान तैयार करता था और वही पूरे देश पे लागू होता था। एग्जाम्पल के लिए आप समझिए कि एक केंद्र द्वारा एक लक्ष्य निकाला गया 75% साक्षरता दर का। अगर किसी राज्य में 60% है तो उसके लिए तो 75% सही है, लेकिन अगर किसी राज्य में ऑलरेडी 80 है तो वो भी वहाँ पे भी ये इम्प्लीमेंट होगा। तो इस तरीके का था। तो बाद में ये बात की गई कि आपका स्थानीय और राज्य सरकारों को भी नीतियाँ बनाने का यहाँ पे हक होना चाहिए। पहले बदलाव यहाँ पे ये बात की गई है उनकी विकासात्मक ज़रूरतों एवं आकांक्षाओं को समझना। दूसरा है राष्ट्रीय नीतियों एवं कार्यक्रमों में लचीलापन लाते हुए विविध स्थानीय वास्तविकताओं का समावेश करना। तो यहाँ पे बात की कि ज़रूरतों के हिसाब से यहाँ पे नीतियों का निर्माण होना चाहिए। इस प्रकार नई संस्था नीति आयोग को टीम इंडिया के नए सिद्धांत के अनुरूप तैयार होना है। औपचारिक रूप से उल्लेखनीय निम्नलिखित प्राय को हाथ में लेकर, तो निम्नलिखित कुछ टॉपिक है, ये पॉइंट है। तो इस तरीके से बदलाव इसमें होनी चाहिए। नीति आयोग में ये बातें होनी चाहिए जो आपकी योजना आयोग में नहीं थी। सहकारी एक प्रतियोगितापूर्ण संवाद, कोऑपरेशन एंड कंपटीशन फेडरलिज्म। यह सहकारी संवाद के संचालन का प्राथमिक मंच होगा, जिसमें राज्यों की राष्ट्रीय नीतियाँ बनाने में सहभागिता बनाया जाएगा। साथ ही गुणात्मक एवं परिणामात्मक लक्ष्यों के समयबद्ध कार्यान्वयन के लिए प्रधानमंत्री एवं मुख्यमंत्री की संयुक्त अधिकार शक्तियों का उपयोग किया जाएगा। तो यहाँ पे बात की गई है सहकारी एवं प्रतियोगितापूर्ण प्रतियोगितापूर्ण संवाद की। पहले क्या होता था आपका योजना आयोग जो था उसमें से सेंट्रल लेवल पर प्लानिंग बनती थी। कैसे बनती थी वो मैंने बता दिया आपको। तो सहकारी तो सहकारी प्रतियोगितापूर्ण संवाद, इसमें ये कहा जा रहा है राज्य और केंद्र दोनों मिलकर नीतियों का निर्माण करेंगे, ठीक है। तो सहकारी संवाद का यहाँ पे मतलब होता है जब राज्य और केंद्र मिलकर विकास के पैमाने पर कार्य करेंगे, तो ये आपका सहकारी संवाद कहलाता है। दूसरा पॉइंट देखते हैं हम यहाँ पे, साझा राष्ट्रीय एजेंडा, शेयर्ड नेशनल एजेंडा। इससे देश की विकास की प्राथमिकताओं एवं रणनीतियों के प्रति एक साझा यानी विजन विकसित होगा। राज्यों की सक्रिय भागीदारी के साथ इससे राष्ट्रीय एजेंडा की एक रूपरेखा बनेगी, जिसका कार्यान्वयन प्रधानमंत्री एवं मुख्यमंत्री करेंगे। नेशनल एक एजेंडा आपका शेयर होना चाहिए, इससे आपका जो विज़न है वो बिल्कुल क्लियर होगा, जितने भी जो लक्ष्य हैं। तीसरा है यहाँ पे केंद्र राज्यों का सच्चा मित्र, state as best friend at the central. केंद्र राज्यों को उनकी अपनी चुनौतियों का सामना करने में सहायता प्रदान करेगा, जो अनेक माध्यमों से संभव होगा, जैसे मंत्रालयों के साथ समन्वय, केंद्र में उनके विचारों को स्थापित करके तथा परामर्श सहयोग तथा क्षमता का निर्माण के द्वारा। चौथा यहाँ पे विकेंद्रीकृत नियोजन, डिसेंट्रलाइजेशन प्लानिंग। नए निकायों को नियोजन प्रक्रिया की पुनः रचना करके इसे सतह ऊर्ध्व मॉडल के रूप में विकसित करना है। राज्यों को मजबूत बनाते हुए उन्हें नीचे की स्थानीय सरकारों को सशक्त बनाने के लिए मार्गदर्शन करना है, जिससे कि आपका ग्राम स्तर पर विश्वसनीय योजनाओं के सूत्रण की एक प्रक्रिया विकसित की जा रही है, की जा सके, जिनका समाहार सरकार के उच्च स्तरों पर हो सकेगा।
भारतीय सरकारी संस्थाओं की परिपक्वता के साथ ही उनके प्रक्रियाओं में विशेषज्ञता आती रह गई है। यहाँ इसलिए यह आवश्यक हो गया है कि गवर्नेंस के रणनीति तत्व को प्रक्रिया तथा कार्यान्वयन से अलग करके उस पर अधिक ऊर्जा लगाई जा रही। सरकार के एक समर्पित थिंक टैंक के रूप में नीति आयोग का यह निदेशन भूमिका निभाएगा। देश के भविष्य का रूपांतरण निरूपण करेगा। यह विशेषतापूर्ण योग रणनीतिक, प्रक्रियात्मक एवं तकनीकी प्रधानमंत्री एवं सरकार को देगा। ऐसे मुद्दे जो देश के विकास एजेंडा के लिए महत्वपूर्ण हो, यानी नया निकाय थिंक टैंक के रूप में कार्य करेगा। तो नीति आयोग क्या है आपका? ये एक थिंक टैंक है। देश में जितनी भी जो नीतियाँ लागू होती है उन्हें और बढ़िया तरीके से कैसे लागू किया जाए, समस्याएँ किन क्षेत्रों में कैसे कैसे हैं, उनके प्रति क्या सॉल्यूशन हो सकते हैं, तो ये सोचने का काम करता था नीति आयोग। तो इसलिए थिंक टैंक हो, हुआ, ठीक है, होगा आपका। पांचवा पॉइंट है दृष्टि एवं परिदृश्य नियोजन, vision and scenario planning. Bharat के भविष्य के माध्यम, मध्यम तथा दीर्घकालीन रणनीतिक उपरेखा का प्रकल्प तैयार करना, योजनाओं, परिप्रेक्ष्य क्षेत्रों क्षेत्रों एवं समय से आगे सभी संभव वैकल्पिक धारणाओं को शामिल करते हुए। तो इसका क्या पॉइंट है यहाँ पे, भारत का जो भविष्य के मध्यम, जो छोटी मतलब लॉन्ग टर्म और जो भी शॉर्ट टर्म प्लानिंग्स होंगी आपकी, जो भी रणनीतियाँ होंगी, उनकी यहाँ पे ये प्रकल्प यानी डिज़ाइन तैयार करेगा। इस समय से आगे सभी संभव वैकल्पिक धारणाओं को शामिल करते हुए जितने भी ऑप्शनल वो हो सकते हैं आपकी धारणाएँ, उन सबको ही शामिल करेगा। यही राष्ट्रीय सुधार एजेंडा के चालक हैं, जो महत्वपूर्ण अंतरों की पहचान करके अब तक इस्तेमाल नहीं की गई क्षमताओं का पूरा पूरा उपयोग करेंगे। उन्हें अपनी सफलता तथा उपदेयता के प्रति आंतरिक रूप से सचेत एवं गतिशील होगा और ऐसा वातावरण सृजित करना होगा जिससे उभरती प्रवृत्तियों का समावेश किया जा सके और नई चुनौतियों का यहाँ पे उत्तर दिया जा सके। इसका एक मूलभूत इसका अर्थ एक मूलभूत बदलाव होगा। देश का पैसा कहाँ जाता है, इसके नियोजन से ऐसे नियोजन की ओर अंतरण जिसमें यह देखना है कि हमें देश को कहाँ ले जाना चाहते हैं। इस नई संस्था की स्थिति भारत सरकार तथा राज्य सरकारों की समस्त विकास गतिविधियों का संकेंद्रण करने की है, इसलिए यह इस उद्देश्य के सर्वप्रथम उपयुक्त है। सिक्स है यहाँ पे क्षेत्र रणनीति, डोमेन स्ट्रेटजीज पर क्षेत्रीय एवं अंतर क्षेत्रीय विशेषज्ञता एवं विशिष्टता का भंडार निर्मित करके केंद्रीय मंत्रालयों एवं राज्य सरकारों के विकास नियोजन तथा उनकी समस्याओं का समाधान करने में सहायता प्रदान करना एक महत्वपूर्ण कार्य है। इससे सुशासन का सर्वोत्तम प्रचलनों राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय दोनों स्तर पर को विशेष देश में व्यवस्थागत सुधार एवं बदलाव के लिए अपनाने में मदद मिलेगी। सातवां कार्य है यहाँ पे ध्वनि तख्ता, साउंडिंग बोर्ड, आंतरिक ध्वनि तख्ता, इंट्यूसिव साउंडिंग बोर्ड के रूप में सरकार की स्थिति को वस्तुनिष्ठ आलोचना एवं व्यापक प्रतिधारणाओं के माध्यम से गठन तथा परीक्षित करना। विशेषज्ञता विशेषज्ञता का अंतर्जाल, नेटवर्क ऑफ एक्सपर्टीज, सरकार की नीतियों एवं कार्यक्रमों में बाहरी विचार को राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय विशेषज्ञों के एक सहयोगी समुदाय के माध्यम में शामिल करना। इसका लिए सरकार का बाहरी दुनिया से जुड़ाव आवश्यक है। जितनी भी फॉरेन कंट्री है आपकी, तो उन सबसे यहाँ पे जुड़ाव जरूरी है। अकेडमिक जगत, विश्वविद्यालयों, थिंक टैंक तथा शुद्ध संस्थानों, शोध संस्थानों, निजी क्षेत्र विशेषज्ञता तथा व्यापक रूप में लोगों को नीति निर्माण प्रक्रिया में संलग्न करना यानी कि शामिल करना आवश्यक होगा। जैसा कि ऋग्वेद में कहा गया है, सभी दिशाओं से सद्विचारों के प्रवाह का हम स्वागत करेंगे, करते हैं या करें। नोवा है यहाँ पे ज्ञान एवं नवाचार केंद्र, नॉलेज एंड इनोवेशन हब। यह निकाय सुशासन पर शोध इस सर्वोत्तम प्रचलनों का एक संग्राहक तथा प्रसारक बने। एक आधुनिक संसाधन केंद्र के माध्यम से जो कि इनको चिन्हित करे, इसका विश्लेषण करे तथा उनकी प्रतिकृति को साझा करे। दस्तावेज में आगे दर्ज है। उत्तरोत्तर प्रौढ़ होती भारतीय जनता अपना ध्यान वास्तविक वितरण तथा परिणाम पर केंद्रित कर दिया है। बढ़ती आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए नई संस्था को नियोजन एवं रणनीति निर्माण से आगे जाकर विकास एजेंडा का लागू करने की ओर भी ध्यान देना होगा। इसके लिए कार्यान्वयन को नियोजन प्रक्रिया के केंद्र में लाना होगा। जो भी आपका कार्यान्वयन है उसे नियोजन प्रक्रिया के यहाँ पे केंद्र में लाना होगा। वास्तविक परिणामों, यथार्थ लक्ष्यों, समयबद्धता, सक्षम अनुसरण एवं मूल्यांकन के माध्यम से, इन सब के माध्यम से। अर्थात केवल नियोजन अथवा योजना निर्माण की अवधारणा से कार्यान्वयन के लिए योजना की ओर बढ़ना होगा। यह सरकारी तंत्र के लिए उत्प्रेरक का कार्य भी करेगी, अंतरों को पाटने की क्षमता बढ़ाने तथा अवरोधों को हटाने में। नेक्स्ट आता है यहाँ पे दसवां कार्य हमारा सुसंगतिकरण, हार्मोनाई हार्मोनिस्टाइजेशन। सरकार ने विभिन्न स्तरों की परिप्रेक्ष्य कार्यवाही को सुसंगतता स्थापित करना सही तरीके से बिल्कुल, विशेषकर एक दूसरे के परिक्षेत्र को प्रमाणित करने वाले मुद्दों के शामिल होने पर संचार, समन्वय, सहयोग एवं समस्त हितधारकों के अभिसरण के माध्यम से। बल इस बात पर है कि विकास में एक समेकित इस समग्र दृष्टिकोण पर सभी के बीच यहाँ पर सहमति बने। ग्यारहवा यहाँ पे संघर्षों का समाधान करेगी, कन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन। जितने भी अगर आपस में कोई टकराव हो रहा है तो उनका समाधान करना। बारहवा यहाँ विश्व के साथ अंतर्राष्ट्रीय समन्वय, तो जो भी वर्ल्ड है आपका coordinating interface with the world, जो भी विश्व है उसके साथ संतुलन बनाए रखना। तेरहवा आता है यहाँ पे आंतरिक परामर्शता, इंटरनल कंसुलेशन कॉन्सुलटेंसी, इंटरनल कंसल्टेंसी। यह निकाय नीति एवं कार्यक्रम को डिजाइन करने में केंद्र तथा राज्यों को आंतरिक परामर्शता प्रदान करेगा, जिनमें विकेंद्रीकरण, लचीलापन तथा परिणाममुखी पर विशेष बल होगा। इसमें सार्वजनिक निजी भागीदारी की रचना तथा कार्यान्वयन संबंधी विशेष कुशलता भी यहाँ पे शामिल होगी। चौदहवां पॉइंट है यहाँ पे हमारा क्षमता निर्माण, कैपेसिटी बिल्डिंग। जितनी भी आपकी कैपेसिटी है उसको बढ़ाए या इसका निर्माण और तरीके से करे।
पंद्रह, अनुश्रवण एवं मूल्यांकन, मॉनिटरिंग एंड इवैल्यूएशन। अनुश्रवण करें जो भी आपने नीतियाँ बनाई है, जब वो इम्प्लीमेंट कर देते हैं आप तो एक साल बाद उनका अनुसरण करें, उनमें क्या क्या गलतियाँ हैं और मूल्यांकन करें, उनका रिव्यू करें, वो कैसी रही हैं, किस हद तक वो कामयाब रही है, अगर नाकामयाब भी रही है तो उसके क्या रीजंस हो सकते हैं। तो यहाँ पे आपका ये कार्य ख़त्म हो जाते हैं नीति आयोग के। तो पंद्रह हमने इसके कार्य पढ़ लिए, ठीक है। तो आज के लिए इतने ही काफ़ी है। नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे मार्गदर्शक सिद्धांत, और इससे पहले हम ये टॉपिक पढ़ेंगे योजना आयोग और नीति आयोग के डिफरेंसेस के बारे में, कि आखिर क्या ज़रूरत पड़ी कि हमें योजना आयोग की जगह नीति आयोग को लाना पड़ा, और ऐसा क्या था नीति आयोग में जो आपका योजना आयोग में नहीं था, ठीक है। तो हम इसमें डिफरेंट को पढ़ेंगे हम अगली वीडियो में। ये अगला वीडियो आपका बहुत ही मज़ेदार होगा क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा नॉलेज मिलेगी आपको। इसमें पता लगेगा आपको क्या कारण रहे योजना आयोग की जगह नीति आयोग को लाने के लिए, ठीक है। तो अगर वीडियो को अच्छी लगी है तो इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, और अगर चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। Thank you.